हम भगवान को भोग जब चढ़ाते हैं, तो 56 भोग ही क्यों चढ़ाते हैं? 55 या 50 या 10 या 1 या 100 या 1000 इतने भोग क्यों नहीं चढ़ाते? इसके पीछे की स्टोरी बड़ी फैसिनेटिंग है. चलिए आज आज आपको यही सुनाते हैं. हाई मैं हूँ रुची और यह है स्टोरियां बाईरंगीली रुची. मेरी ना इस जेनरेशन के साथ में प्रॉब्लम ही यह है कि क्यों हम क्यों यह सवाल नहीं उठाते जब भी हमें कोई tradition, follow करने को कहता है या किसी भी belief में अपनी belief को जोड़ने को कहता है. हम तयार हैं करने के लिए लेकिन उसके पीछे का हमें reason तुबताओ. जैसे कि भगवान को छपन भोगी क्यों चड़ाते हैं? तो यह कहानी जो है वो जाती है उस समय पर जब भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन परवत को 7 दिन तक अपनी उंगली पर उठा के रखा था. वैसे गोवर्धन परवत से जुड़ी हुई एक special story मैंने पिछले ही हफ़ते release की थी. अगर आपने नहीं देखी है तो उस वीडियो को मैं लिंक करती हूँ. लेकिन बात कर रहे थे हम 7 दिन तक उस परवत को उठा के रखने की जिससे की गाउवासियों को इंत्रदेव के प्रकोप से बचाया जा सके. क्या आपको पता है मा यशोदा हर दिन भगवान श्री कृष्ण को 8 मील्स सर्व करती थी. यानि कि भगवान श्री कृष्ण एक दिन में 8 बार खाना खाते थे. और 7 दिन तक उन्होंने गोवर्धन परवत को उठा के रखा था बिना कुछ खाय पिये. इसलिए जब 7 दिन के बाद में वो अपने घर वापस लोटे थे तो 7 डेज इन्टू 8 मील्स जो कि उनकी छूट गई थी. यानि कि 56 मील्स मा यशोदा ने परोसी थी भगवान श्री कृष्ण को जिसे हम आज की तारिक में 56 भोग के नाम से जानते हैं और इसलिए हम भगवान को 56 भोग ही चड़ाते हैं. क्या आपको ये स्टोरी पता थी? अगर हां तो that's great और अगर नहीं तो ऐसी ही कुछ स्टोरियां जो आपको पता हो वो मेरे साथ में शेयर कीजिए नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिखिए और देखते रहिए स्टोरियां बाईरंगीली रूची.